हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? तो आशा है कि आप सब अच्छे से होंगे। तो देखिए, winter season में अधिक से अधिक फूल खिले, यही हमारी कोशिश रहती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने winter season के फ्लावर लगाए हैं तो आप इनमें ये फर्टिलाइज़र दें तो आपके गार्डन के फूल पूरी तरह से भर भर के खिल के आएँगे। ये देखिए, नीम ऑयल है, ये स्प्रे जिससे फंगस नहीं लगेंगे। आपके winter season के फ्लावर प्लांट में बहुत जल्दी फंगस में आ जाते हैं। तो देखिए, इसके लिए नीम ऑयल स्प्रे बहुत ज़रूरी होता है, जिससे फंगस ना लगे। और सीवीड भी बहुत ज़रूरी है। तो सीवीड पाँच एम एल आप लें एक लीटर में, तो पंद्रह एम एल तीन लीटर के लिए हमने लिया है। नीम ऑयल आप तीन एम एल प्रति लीटर के लिए लें, एक लीटर में तीन एम एल डालें। तो तीन ली, लीटर पानी हमने लिया है, तो हम नौ एम एल नीम ऑयल लिया है। तो इस प्रकार हमने दोनों को मिला करके अच्छी तरीके से इसको मिला लिया है और इसको हम अपने जार में डाल लेंगे, जिससे छिड़काव करते हैं। ये देखिए, हम डाल ले रहे हैं। इस जार में हमने तीन लीटर पानी डाला है और दो ये दवा भी डाल दे रहे हैं। जो बची दवा है उसमें भी पानी मिला के डाल लेंगे। अब सारे विंटर plants में हम छिड़काव कर देंगे। ये देखिए, सदाबहार के प्लांट में बहुत जल्दी फंगस लगता है, तो नीम ऑयल स्प्रे से सारे फंगस ख़त्म हो जाएंगे। और आप गेंदे में, गुलाब में, सब में इसका छिड़काव कर सकते हैं। और गुलदाउदी जिनमें बड्स आ रही हैं और जो खिल रही हैं, जो गेंदे के plants जिनमें बड्स नहीं आए हैं उनमें भी आप डाल सकते हैं, और जिनमें फ्लावर आ रहे हैं उनमें भी डाल सकते हैं, जिससे फंगस ना लगे। और आप winter season के प्लांट पे भी डाल सकते हैं, सारे अच्छे से रहेंगे। सीवीड बहुत अच्छे से काम करता है इनमें। तो आप जितने भी winter season के प्लांट हैं उनमें भी आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। इससे ये प्लांट फंगस से बचे रहेंगे और बहुत अच्छे से winter season में चलेंगे। बाकी फ्लावरिंग प्लांट में आप डाल ही सकते हैं और winter season के जितने भी फ्लावर वाले प्लांट हैं सब में आप डालें। तो देखिए कलियों में, देखिए कलियाँ जब आने लगती हैं तो फंगस का अटैक बहुत जल्दी होता है।
आप गुलाब में भी डाल सकते हैं, हर प्रकार के गुलाब जैसे बटन रोज़ हैं और बड़े वाले गुलाब हैं, सब में डाल सकते हैं। और जो बड्स आ रही हैं गुलदाउदी में, उनमें भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छे से चलेंगे फ्रेंड्स। तो ये दोनों फर्टिलाइज़र बहुत ही अच्छे हैं। winter season के फ्लावरिंग वाले प्लांट में भी बहुत अच्छा इफ़ेक्ट करता है, काफ़ी बड्स बन जाती हैं और बहुत जल्दी फ्लावरिंग पे आ जाता है। तो फ्रेंड्स थोड़ा पिंचिंग करते रहें और धूप में रखें। और देखिए winter season के प्लांट पे भी डालेंगे तो इनमें भी पत्तियाँ निकलेंगी न्यू न्यू। तो आप फ्रेंड्स ये दोनों खाद का उपयोग ज़रूर करें। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।